पूरुक शेतर में शनीवार को कॉंग्रेस का विरोध परदर्शन हुआ वहीं जाड़ धरमशाला पहुची कॉंग्रेस प्रदेशा ध्यक्ष कुमारी शेलजा। कॉंग्रेस ने ग्यापन सोपा पार्टी के दूसरे बड़े नेताओं के परदर्शन में शामिल होने पर दिया जवाब कहा इस परदर्शन में सबका मिल रहा है सहयोग। कॉंग्रेस ने भी महाराष्ट में गटबंदन की कोशिश करी थी। वो कामयाब नियू आपको जी जी थी। पर नहीं बनना चाहिए थी। क्या कारण था कि उनका जो प्री पोल अलाइंस था उनका ये एक साथ ही उनको छोड़ कर आए थे बाहर। छोड़ कर आए थे वो अल्पमत में रह गए थे। भार्टी जनता पाई थे। लोगों की इच्छा थे कि गैर बीजेपी सरकार बने और उसकी और प्रियासरत थे हम लेकिन इन्होंने जोरी चिप्पे सरकार बनाई थे। शेना का गडवंदन में आना कॉंग्रेस NCP के साथ क्या यही सरकार ना बन पाने का कारण मानती आप कॉंग्रेस की। आप तो क्या आपने देखा कि इन्होंने किस तरह से किया में बात उनकी उन्होंने कैसे किया य। क्या किया तो सामने लोगों के सामने है सारी तो प्रगाज मांते हैं तो तूट जाएगा गटबंदर इसे विचार धारा पर तो आधारत है नहीं कि विचार धारा अलग जेजेपी ने चुनाव लड़ा और वोर्ट मांगा और सीटेंग जीती हैं जनता पार्टी के कहां लोगों का इसमें पूरा पूरा योगतान है ठीट अर्थपरकाश के लिए कुरुकशेतर से कुलतार सिंग की रिपोर्ट ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थपरकाश टीवी को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें